हेलो नमस्कार, कैसे हो आप सब? मैं R Bir, welcome to music in short. So आज हम देखेंगे कि किस तरह हम mixer के अंदर samples को, ऑडियो tracks को और प्लगइन्स को हम किस तरह उसके अंदर असाइन करते हैं। सो, आज हम वो देखेंगे। आ, मैंने पहले ही अपने चैनल पे बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रखी है mixer के बारे में कि mixer का क्या इंपॉर्टेंस है और उसके बारे में सारी जानकारी दे रखी है। आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसको देख सकते हैं। सो, इसके अंदर हम सिर्फ देखेंगे कि किस तरह हम mixer के अंदर अपने चीज़ें असाइन कर सकते हैं। सो बेसिकली दो तीन तरीके हैं। सो, ये हमारा mixer है, ठीक है। हम ध्यान रखेंगे कि कोई भी चीज़ हम मास्टर के अंदर असाइन नहीं करेंगे, ठीक है। मास्टर हमारा उसको छेड़ेंगे भी नहीं हम लोग। जो भी है हमारा इंसर्ट वन से लेकर के जितने भी हमको ये अवेलेबल है उसके अंदर ही हम अपने samples को और tracks को क्या है उसके अंदर हम असाइन करेंगे। सो इंसर्ट के ही सारे चैनल्स हैं, ठीक है। सो बेसिकली दो तीन तरीके हैं, जिसमें से पहला तरीका क्या है कि आप सेलेक्ट कीजिए जो आपको सैंपल को आपको असाइन करना है। जैसे मान लीजिए मुझे हाई एट को सेलेक्ट करना है तो मैंने यहाँ पे जाके सेलेक्ट किया। अब मुझे क्या है mixer के अंदर जाना है और मुझे नंबर फोर के अंदर मुझे असाइन करना है। तो इसके लिए शॉर्टकट है कंट्रोल एल, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली वो इसके अंदर असाइन हो गया। सो बहुत सिंपल था, आपको जाना है, सेलेक्ट करना है और फिर mixer में जाना है और चैनल को सिलेक्ट करना है और कंट्रोल एल प्रेस करना है, तो आपका असाइन हो जाएगा। ये सिलेक्शन क्या है, मल्टीपल भी कर सकते हैं हम लोग। सपोज मान लीजिए मैंने अभी इसको किक को और स्नेयर को मुझे सिलेक्ट करना है। सो मैंने क्या किया, पहले इसको क्लिक कर दिया किक को, और अब स्नेयर को क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन मैं शिफ्ट दबा के कर रहा हूँ ताकि क्या है सिलेक्शन हो पाए। और अब मैं चाहता हूँ इधर में जाता हूँ मैं और फाइव और सिक्स दो को सिलेक्ट करूँगा मैं कंट्रोल दबा कंट्रोल दबा करके दो सिलेक्ट किया मैंने और कंट्रोल एल प्रेस किया। सो दोनों हमारे यहाँ असाइन हो गए, ठीक है। सो कंट्रोल एल करने से क्या होता है, ये ऑटोमेटिक उसको नेम भी दे देता है और आपका साइन भी हो जाता है, ठीक है। सो बेसिक ये हो गया, फर्स्ट बता दिया आपको मैंने तरीका। सेकंड है, यदि हमारे पास कोई सैंपल है, ऑडियो सैंपल है, कुछ भी क्लिप है छोटी सी, सो उसको हम कैसे असाइन करेंगे। सो इसमें हम डबल क्लिक करेंगे, यहाँ से हम लोग ट्रैक पे क्लिक करेंगे तो कोई भी जो एम्प्टी ट्रैक होगा, अवेलेबल ट्रैक होगा, उस पर ऑटोमेटिक ही असाइन कर देगा। मैंने किया और ये फर्स्ट वाले के अंदर इसने असाइन कर दिया। अब बट मुझे फर्स्ट के अंदर नहीं चाहिए, मुझे चाहिए टेंथ नंबर के अंदर। सो मैं क्या करूँगा, इसमें जाऊँगा और जो ये बॉक्स दे रखा है ये हमको बताता है कि किस चैनल के अंदर लिंक हो रखा हमारा। आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पे भी सारे बहुत सारे नंबर दे रखे हैं हमको। सो हम क्या करेंगे, हमको चाहिए नंबर टेन के अंदर। सो हम लोग जाएंगे यहाँ से वन टू एट नाइन और ये टेन, ठीक है।
सो हमने टेन के अंदर कर दिया। अभी हम इसको प्ले करेंगे तो क्या हमारा इसके अंदर साउंड आएगा, ठीक है।
हम दोनों।
ठीक, ये ऑडियो क्लिप वही है जो मैंने पहले अपने ट्यूटोरियल्स के अंदर यूज़ किया था। सो ये हो गया हमारा ऑडियो क्लिप्स को उसमें असाइन करने का तरीका, ठीक है। और इसी को हम चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं, हम जा करके यहाँ जाएंगे, ऑल क्लिक कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे आ रहा है, शो कर रहा है, इसको हम यहाँ जाके कर सकते हैं। सेम चीज़ ये बॉक्स भी दिए हैं हमको, सेम ही काम करते हैं, ठीक है। हम चाहें तो किसी कहीं और जगह पे जाके इसको असाइन कर सकते हैं, कहीं और जगह कर सकते हैं। तो मतलब बेसिकली असाइन करने का तरीका क्या है, ये दो तरीके हैं। आ, या तो आप उसको ओपन करके उसको ट्रैक में असाइन कर दीजिए, ऑटोमेटिक असाइन कर देगा वो, या आप खुद इंडिविजुअली इसको नंबर दे दीजिए कि थर्टीन नंबर के ट्रैक में जाना है या फोर्टीन में जाना है, वो ऑटोमेटिक आप उसको असाइन कर दीजिए तो उस चले जाएगा, ठीक है। सो बेसिक ये था, मैंने बता दिया किस तरह असाइन किया जाता है। और उसी तरह प्लगइन्स को भी हम लोग असाइन कर सकते हैं। मैं एफ एल की ले लेता हूँ एक बार, ठीक है। सो ये एफ एल की है हमारा। अब मैं चाहूँ तो यहाँ से भी डायरेक्टली मैं उसको असाइन कर सकता हूँ। देखिए जा रहा है कि नहीं, जहाँ मैं घुमा रहा हूँ वहाँ तक जा रहा है ये। और मैं चाहूँ तो उसको डायरेक्टली इसको सिलेक्ट किया हुआ मेरे पास और इसको मैं कंट्रोल एल प्लस प्रेस करूँगा तो ऑटोमेटिक इसमें सिलेक्शन हो गया, ठीक है। और इसको रीसेट भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक ना। सो ये रीसेट हो जाएगा। सो ये मैंने बता दिया किस तरह होता है ये बेसिक। सो एक सब्सक्राइबर ने क्वेश्चन किया था कि किस तरह हम आ, अपने सैंपल को असाइन करते हैं। सो ये है उसका तरीका। और सपोज़ मान लीजिए क्या अभी हमने एक क्लिप ले रखा है, इसको हमने स्लाइस कर रखा है, ठीक है, बीच से, ठीक है। मैं जस्ट रैंडम कर रहा हूँ क्योंकि बताने के लिए। सो, अभी देखें तो ये हमारा थर्टीन नंबर पे और स्लाइस करने के बाद में इसका भी नंबर थर्टीन पे ही है हमारा, ठीक ना। तो मतलब सारे जो स्लाइस किए हैं वो एक ही सैंपल के हैं तो थर्टीन पे ही रहेंगे। लेकिन इन केस मैं क्या करता हूँ, एक को मैं मेक यूनिक कर देता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा स्ट्रेच कर देता हूँ। मैं जल्दी स्ट्रेच के ऊपर भी वीडियो आने वाली है, सो आप लोग कनेक्टेड रहिए, ठीक है। सो मैंने एक स्ट्रेच कर दिया इसको। अब क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, क्योंकि इसी का पार्ट है, हमने मेक यूनिक तो कर दिया लेकिन इसी का पार्ट है तो ये भी थर्टी नंबर पे ही सिलेक्ट है। सो जो भी हमारा इफेक्ट लगा होगा थर्टी नंबर के अंदर वो सेम टू सेम क्या उसके अंदर भी इफेक्ट फॉल करेगा, ठीक है। लेकिन अब हम चाहते हैं इसको हमने यूनिक बनाया है, इसमें कुछ हम और चेंजमेंट करना चाहते हैं, हम किसी और के अंदर असाइन करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ जाके फोर्टीन कर दीजिए, ठीक है। सो ये था डाउट उनका। और एक और डाउट था उनका कि पैनिंग के लिए। सो पैनिंग के लिए ये हमारे पास दे रखा नॉब लेफ्ट राइट के लिए, ठीक है। जितना आप करना है लेफ्ट कीजिए राइट कीजिए। बेसिकली क्या है ना, Music तो यही है कि आपको जैसा अच्छा लग रहा है ना वही Music है, ठीक ना।
इसका यही डेफिनेशन है, बस आपको आर्ट है ये कि आपको बेहतरीन बनाना, जैसे आपको अच्छा अच्छे से अच्छा साउंड कर रहा है तो इसका मतलब आपका Music अच्छा बन रहा है। ज़रूरी नहीं आपको हंड्रेड परसेंट उसको पैन करके रखना या फिर, बट इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, बट क्योंकि ये क्वेश्चन था जनरल तो मैंने सोचा इसको बता देता हूँ मैं। सो, हमारे पास क्या है पैनिंग के लिए प्लगइन्स दो तीन दिए हुए हैं, एक फ्री है और बाकी दो तो स्टॉक प्लगइन ही है हमारे पास। सो, जिसमें से एक है स्टीरियो इनहांसर, तो ये क्या करता है, ये लेफ्ट राइट सेम चीज़ जो ये करता है ना, यहाँ पे कर रहा है ना लेफ्ट और राइट का काम, वही वहाँ पे कर रहा है, ठीक है। सो, यही हमारे यहाँ पे करता है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास एक स्टीरियो शेपर भी है, ये भी सेम हमारा काम करता है, लेफ्ट राइट करता है, स्टीरियो वेट बढ़ाता है, थोड़ा फैला हुआ फैला हुआ हमारा आ, मतलब वॉल्यूम होता है। और एक हमारे पास एक ये पैन केक टू है, ये काफ़ी अच्छा है, ये भी फ्री के लिए, फ्री के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, काफ़ी अच्छा ये है। सो, इसमें काफ़ी प्रीसेट वगैरह दे रखे हैं लेफ्ट राइट के लिए, पैनिंग के लिए। सो, ये तीन फिलहाल मैं यूज़ मैं यूज़ करता हूँ। सो बेसिक मैंने आपको बता दिया है Mixer के अंदर किस तरह असाइन करते हैं। शॉर्टकट है कंट्रोल एल प्रेस करेंगे डायरेक्टली हो जाएगा, और उसको हम जा कर के बाद में हम रीनेम भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। सो ये था बेसिक इन्फॉर्मेशन Mixer के बारे में, उसमें किस तरह हम असाइन करते हैं। सो, ये मेरा Instagram, ये मेरा यूट्यूब अकाउंट है R Bir. सो इधर पे मैं वीडियोस डालता रहता हूँ, कवर सॉन्ग्स, ओरिजिनल सॉन्ग्स और कुछ इंस्ट्रूमेंटल tracks वगैरह डालता रहता हूँ। फ़िलहाल मैंने रिसेंटली एक सॉन्ग डाला था ओवर द माउंटेन, ये इंस्ट्रूमेंटल ट्रैक है, ऑर्केस्ट्रल ट्रैक है, ठीक है। तो आप लोग इसको जाके सुनिए और अपना फीडबैक दीजिए मुझे, और कमेंट कीजिएगा कि इसका मैं ब्रेक डाउन आपको बताऊँ या ना बताऊँ, ठीक है। क्योंकि यदि आपको अच्छा लगता है तो मैं इसका ब्रेक डाउन भी करके बताऊँगा आने वाली वीडियोज़ के अंदर। सो सुनिए, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और सपोर्ट कीजिए। और ये एक और उससे पहले मैंने कवर सॉन्ग ओरिजिनल सॉन्ग बनाया था, रैप मेरा इतना हार्ड, सो ये भी काफ़ी अच्छा है। सो चेकआउट कीजिए दोनों गानों को और मुझे कमेंट में बताइए कैसा लगा आपको। ये मेरा Instagram अकाउंट है Music In Short R Bir, इसमें मैं शॉर्ट वीडियोस डालता रहता हूँ और और भी कंटेंट आने वाले टाइम पे आएंगे। So stay connected, thank you.